Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. और जैसे आपको पता होगा अभी रिसेंटली cyclone बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है और अभी एक रिसेंटली एक cyclone भी आ चुका है, आपने सुना होगा तमिलनाडु में, जिसके विजुअल्स आपने देखे होंगे जो कि बहुत ही डरावने विजुअल्स आ रहे हैं तमिलनाडु से। ओके, तो अपकमिंग साइक्लोन्स अगर हम एग्जाम पर्सपेक्टिव से देखें तो cyclone एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। तो अभी जो अपकमिंग साइक्लोन्स है उनके बारे में मैं डिस्कस करूंगा क्योंकि एग्जाम्स में क्वेश्चन उससे आएगा, ठीक है। जो cyclone आ चुके हैं इस साल में वो भी डिस्कस करूंगा, प्लस मैं वो भी cyclone डिस्कस करने वाला हूं जो आने वाले हैं, ठीक है। तो आपको पता रहेगा कि कौन से साइक्लोन्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और एक खास बात यह भी बताऊंगा मैं कि हर cyclone का नाम रखा जाता है, पर्टिकुलर कंट्री उस cyclone का नाम रखती है। इसका मैंने एक डिटेल लेक्चर बनाया हुआ है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। इसमें आप चाहें तो इस साइक्लोन्स की नेमिंग कैसे होती है वो भी आप जाकर लेक्चर देख सकते हो। ओके, तो चलिए यहां पर देखते हैं upcoming cyclones in India. Okay, तो सबसे पहले जो cyclone अभी आया हुआ है, आपने देखा होगा तमिलनाडु में उसका इंपैक्ट देखने को मिला और अभी चल के आंध्र प्रदेश में भी आप इसका इंपैक्ट देखेंगे। ओके, तो ये cyclone है, इसका नाम है क्या, that is Michaung. याद रखिए cyclone Michaung जो है, ठीक है, वो भी रिसेंटली तमिलनाडु पे आपको पता होगा इंपैक्ट हुआ है तमिलनाडु पे, जिसका बहुत ज्यादा लॉस भी देखने को मिला है हमको तमिलनाडु में। ओके, अब सबसे पहले क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन ये आएगा कि cyclone जो है वो कहां फॉर्म हुआ है, बे ऑफ बंगाल में कि अरेबियन सी में, इस तरह का क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो आपको मार्क क्या करना है, correct answer that is Bay of Bengal. Okay, पहला क्वेश्चन। दूसरा, इसका नाम किसने दिया है, तो देखिए ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है, नेमिंग किसने की है, तो इसकी नेमिंग की है एम से म्यांमार ने, ये आपको याद रखना है, ठीक है। और ये भी रिसेंटली तो आपने देखा दिसंबर मंथ में ही, फोर्थ दिसंबर को भी हमने देखा ये cyclone इंपैक्ट हुआ है कहां पर जाकर, that is at fourth और फिफ्थ दिसंबर पर इसका इंपैक्ट जो रहा है वो रहा है कहां पर, that is at Tamil Nadu में, ठीक है। मॉर्निंग में फिफ्थ दिसंबर में आपने देखा इसका इंपैक्ट हमको देखने को मिला है, ठीक है। तो ये तीन चीज इसमें एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है जो आपको याद रखनी है, ठीक है। अगर हम सेकेंड cyclone की बात करें, ये तो एक पहला cyclone हो गया। दूसरा cyclone देखेंगे नवंबर मंथ में आया था, मतलब दिसंबर से पहले नवंबर मंथ में आया था, इसका नाम था cyclone मिधली, ठीक है। सबसे पहले कहाँ बना, फॉर्म कहाँ हुआ, तो ये भी बे ऑफ बंगाल है, ठीक है। बे ऑफ बंगाल मतलब अरेबियन सी नहीं है, बे ऑफ बंगाल ही है, ठीक है। और अगर आप देखेंगे इसका नाम किसने रखा है, इसका नाम रखा है मालदीव्स ने। आपके दिमाग में होगा सर इसका नाम मालदीव्स क्यों रख रहा है या इसका नाम म्यांमार क्यों रख रहा है, इसी के लिए मैंने एक पूरा नेमिंग ऑफ the cyclone पे लेक्चर बना रखा है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूं, जाकर नेमिंग ऑफ the cyclone का वीडियो देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा नेमिंग कैसे रखी जाती है, ठीक है। और ये cyclone november 2023 में आया, ठीक है। तो ये भी याद रखना है कि अरेबियन सी में बन रहा है कि बे ऑफ बंगाल में बन रहा है cyclone, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है cyclone हमून, याद रखिए cyclone that is हमून, ठीक है। ये भी बे ऑफ बंगाल में बनता है। इसका जो नेमिंग है वो ईरान ने की थी, किसने की थी, ईरान ने। और ये cyclone भी अक्टूबर मंथ में ही आया था। तो आप देख रहे हैं अक्टूबर मंथ में हमने देखा cyclone आया, नवंबर मंथ में cyclone आया, एक दिसंबर मंथ में आया, तो लाइन से आप देख रहे हैं हर मंथ एक cyclone न्यूज में रह रहा है। तो ये अक्टूबर मंथ में आया था, ईरान ने इसका नाम दिया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट cyclone आते हैं, cyclone तेज, ठीक है। I think ये फोर्थ हो गया, मैंने यहाँ पर नेमिंग थोड़ी सी चेंज कर दी, यहाँ पे दो बार टू आ गया है देखिए, तो ये टू की जगह यहाँ पर आप इसको थ्री कर दो, ठीक है। और जो cyclone तेज है उसको नेमिंग फोर कर दो, ठीक है।
cyclone तेज, नाम इसका रखा है तेज है और इंडिया ने इसका नाम रखा है, पहली बात। और ये भी अक्टूबर मंथ में ही आया था, ठीक है, अक्टूबर मंथ में आया था और ये आया था बट अरेबियन सी में, याद रखिएगा, मतलब बे ऑफ बंगाल में नहीं, अरेबियन सी में cyclone फॉर्म हुआ है। तो ये भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। फॉर्म कहाँ हो रहा है, नाम कौन रख रहा है, आ किस मंथ में रहा है, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट cyclone है cyclone बिपरजॉय। ये तो I hope आपने सुना होगा, मैंने पढ़ाया भी था। ये cyclone जो आया था ये अरेबियन सी में बना था, मतलब ये भी अरेबियन सी में बना। नाम इसका बी से बिपरजॉय, बी से बांग्लादेश, ये हिंट दे रहा हूं मैं याद करने का। बांग्लादेश ने इसकी नेमिंग की है, फिफ्थ नंबर है, ध्यान रखिएगा ये। और ये जून 2023 में बना था। तो आप देख रहे हैं ना, 2023 के जितने भी cyclone हैं मैं सब बताए दे रहा हूं, और आगे भी जो आने वाले वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। चलिए अगले cyclone में आते हैं, that is cyclone mocha. याद रखिए सिक्स्थ cyclone है ये cyclone मोचा। ये बना कहाँ? ये बना बे ऑफ बंगाल में। कहाँ बना? बे ऑफ बंगाल में। और इसको नेमिंग किसने की? ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, यमन ने इसकी नेमिंग की है। यमन एक इंपॉर्टेंट कंट्री है। कमेंट बॉक्स में आप मुझे यमन की कैपिटल जो है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। ये cyclone आता है मई 2023 में। अब आप देख रहे हैं ना, मैं डिक्रीजिंग ऑर्डर में जा रहा हूँ, पहले मैं दिसंबर से स्टार्ट किया, मैं मई तक पहुंच गया हूँ, ठीक है। इसके बारे में थोड़ा सा मैं डिस्कस करना चाहूंगा cyclone मोचा के बारे में, क्योंकि इंपॉर्टेंट है cyclone मोचा। याद रखिएगा ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट है, बे ऑफ बंगाल में बना, ये फर्स्ट cyclone था 2023 का, मतलब 2023 में जो पहला cyclone आया वो था cyclone मोचा ही था, याद रखिएगा। इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस साल का 2023 का सबसे पहला cyclone था cyclone मोचा, जो मैंने अभी आपको बताया ये बना, यमन ने इसका नाम नेमिंग की है। एक्चुअली एक पोर्ट सिटी है यमन में, आप देखिए मैंने यहाँ पर मैप पे भी बना रखा है, ये यमन कंट्री है और यहाँ पर आप देखेंगे मैंने मैपिंग में मोचा पोर्ट बना रखा है, ठीक है। मोच, मोचा एक पोर्ट सिटी है जिसके नाम पर इस cyclone का नाम रखा गया है। मोचा यमन में कॉफ़ी के नाम से भी फेमस है, याद रखना आपको, कॉफ़ी के नाम से भी फेमस है मोचा कॉफ़ी, ठीक है। तो उसीलिए यमन ने इसका नाम मोचा रखा था, ठीक है। तो याद रखना इंपॉर्टेंट cyclone है, that is, मैंने अभी आपको बता दिया है cyclone मोचा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैंने इस साल के आपको साई साई cyclone बता दिया, मतलब cyclone मोचा सबसे पहला cyclone था इस साल का 2023 का फर्स्ट cyclone. उसके बाद आता है बिपरजॉय, उसके बाद आता है तेज, उसके बाद आता है हमून, ठीक है, उसके बाद आता है मिदली, आप देख रहे हैं ना, और उसके बाद आता है मिचाउंग। तो ये सारे cyclone जो हैं मैंने आपको सारे जो हैं वो डिस्कस करा दिए हैं, ठीक है। और अभी जो न्यूज़ में चल रहा है वो है michaung cyclone, जो म्यांमार ने नाम दिया, इसका इंपैक्ट आपने तमिलनाडु में देखा है। बट जो अब आगे आने वाले cyclone, मैं अभी से बता दे रहा हूं आपको, जो आगे आने वाले हैं that is Remal cyclone आने वाला है, याद रखिए ओमान नाम रखेगा इसका। ओमान ने एक्चुअली नेमिंग जो होती है ना वो साइक्लोन्स की कंट्रीज पहले से ही कर देती है और अल्फाबेटिकली सबका नंबर आता है और उसके अकॉर्डिंग cyclone के नाम हो जाते हैं, ठीक है। अगला पाकिस्तान का आएगा असना, याद रखिएगा। फिर आएगा कतर का दाना, फिर आएगा सऊदी अरेबिया का फेंगल। तो ये देख सकते हैं, अब ये आगे जो है ना देखिए cyclone न्यूज़ में आ जाएंगे। तो आप कहेंगे सर आपको पहले ही पता था cyclone के नाम, बिल्कुल पता था, जरूर आएंगे कब ये तो नहीं पता, बट जब भी आएंगे अगला cyclone उसके वाला नाम क्या होने वाला है, that is रेमल, ठीक है। तो देखिए ये ट्रिक होती है याद करने की। ये वाले जो हैं टॉप सिक्स ये एग्जाम में आएंगे क्योंकि अभी रिसेंटली 2023 में ये साइक्लोन्स आए थे।
अब हो सकता है अगला एक और दिसंबर के एंड तक एक और बन जाए तो उसका नाम याद रखिए रेमल हो जाएगा, ठीक है, मैंने पहले ही आपको बता दिया है। तो ये से साइक्लोन्स कुछ जो एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इनकी नेमिंग आपको याद रखना है, किस कंट्री ने नाम दिया है, सीधे एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। डन मानो इस लेक्चर से क्वेश्चन आ रहा है, तो इस क्वेश्चन, इस टॉपिक को मत भूल जाना। पीडीएफ में आपको प्रोवाइड कर दूंगा, वहां पर आपको सारी चीजें मिल जाएंगी। लेक्चर पसंद आया हो, बहुत जल्दी मैंने आपको साइक्लोन्स के बारे में सब कुछ बता दिया हो। अब कुछ लोगों के दिमाग में होगा सर cyclone बनते कैसे हैं, cyclone ये फॉर्म क्या होते हैं, cyclone होते क्या हैं, ये सब की अगर आपको डाउट क्वेरी है तो कुछ नहीं करना है, करना क्या है, मेरे Application को डाउनलोड करो, वहाँ पर ज्योग्राफी के लेक्चर्स देखो जाकर, वहाँ मैंने cyclone पे एक डिटेल वीडियो बनाया हुआ है, वहाँ मैंने पूरा फॉर्मेशन कैसे होती है हर चीज़ आपको एक्सप्लेन की हुई है। तो जाकर आप Application में कोई भी कोई कुछ चीज़ें देखो तो आपको वहाँ पर मिल जाएंगी। ओके, पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी इस लेक्चर की। अगर आपको लेक्चर पसंद आया हो, मैंने आपको सारे cyclone एक सिंगल लेक्चर में बता दिया हो, इंडिया का पहला cyclone जो इंपैक्ट हुआ है वो भी बता दिया मैंने आपको, याद रखिएगा, वहां से स्टार्ट किया और अभी तक के इतने cyclone से मैंने सारे डिस्कस किए हैं। तो आपको ये चीज़ पसंद आ रही हो, आप इनिशिएटिव आपको पसंद आ रहा हो हमारा, आप देखते हैं हम हर दिन आपको लोग आज की पीडीएफ पेड पीडीएफ देते हैं, बट हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट चीज़ें प्रोवाइड करते हैं। अगर आप हमें कुछ कॉन्ट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो हमारा क्यूआर कोड है, PhonePe, Paytm, Google Pay number भी मेंशन है। If you want to donate आप हमें डोनेट कर सकते हैं, ठीक है। याद रखिएगा एक खास बात मैं आपको बता दूं, हमारे नोट्स भी अवेलेबल हैं, 14 बुकलेट्स हैं, हमारे नोट्स अवेलेबल हैं, आप इन नोट्स को बाय कर सकते हैं, ठीक है। इन नोट्स को बाय करने के लिए क्या करना है, कौन से नोट्स हैं ये, याद रखिए ये हैंड रिटन नोट्स हैं जो एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सारी बुकलेट्स अवेलेबल हैं हर सब्जेक्ट की, polity, geography, even current affairs की भी बुकलेट्स अवेलेबल हैं। ये 14 बुकलेट्स आपके घर में कोरियर हो जाएंगी। Ancient history, medieval, modern, static GK, geography, economics, सारी चीज़ें, इंडियन ज्योग्राफी, फिजिकल ज्योग्राफी, आपको कौन सी बुक चाहिए याद रखिएगा, आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो, ठीक है, मेरा नंबर दिया हुआ है। कौन सी बुकलेट चाहिए आप उसको ऑर्डर कर सकते हो, आपके घर तक कोरियर हो जाएंगी, ठीक है। उसके लिए करना क्या है, उसके लिए आपको मेरे Application को डाउनलोड करना है, Dewashish Classes, याद रखिएगा। Application को अगर आप डाउनलोड कर लोगे तो आपको वहाँ पर हर चीज़ें अवेलेबल होंगी, वहाँ पर आपको मेरे नोट्स भी जो हैं वो याद रखिए, क्लासेस भी जो हैं वो भी अवेलेबल हो जाएंगी, ठीक है। तो आप मेरी क्लासेस भी देख सकते हो, वो भी आपके लिए एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगी, ओके। अ, याद रखिएगा अगर आपको कोर्सेज चाहिए हो, यूपीएससी की प्रिपरेशन करो या अदर एग्जाम की एसएससी वगैरह की भी तैयारी कर रहे हो, Application को जरूर विजिट करो। यूपीएससी से लेके सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं, प्री मेन सारे लेक्चर्स आपको मिलेंगे, आपको मैं सारी इन्फॉर्मेशन मेरे Application में मिल जाएगी। अगर आप चाहते हो पर्सनली इन्फॉर्मेशन लेना, कॉन्टैक्ट नंबर मेंशन है, आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। Application से भी जाकर आप चीज़ों को बाय कर सकते हो, ठीक है। तो ये लेक्चर आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। हम आपके लेक्चर्स बनाते रहते हैं, करंट अफेयर्स से लेके जितनी भी चीज़ें रहती हैं उनको हम बनाते रहते हैं। अप्रिशिएट करते रहिए चीज़ों को, लाइक करते रहिए वीडियो को, वीडियो को शेयर भी करते रहें। और पीडीएफ को कहाँ मिलना है सबको पता है, टेलीग्राम का ग्रुप ज्वाइन कर रखा होगा, नहीं ज्वाइन किया है लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करें। Thank you everyone, जय हिंद, जय भारत।